इस वीडियो में बतलाने जा रहे हैं गडूर पुरान के वारे में या खिर क्या है गडूर पुरान और क्या लिखित है इस पुरान में दोस्तो पुरान सहित्य में गडूर पुरान का एक प्रमुकस्थान है सनातंधर में यह मान्यता है कि किसी के मरने के पश्चात गडूर पुरान करवाने से उस जीब को बैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है इस पुरान की विसालता की बात करें दोस्तो तो गडूर पुरान में दोसो नवासी अध्याएं हैं तथा इसमें अठारा हजार स्लोक हैं इस ग्रंथ में मृत्यू के पश्चात की घटनाओं का बिस्तार से वर्नन किया गया है जैसे कि प्रेत लोक, यम लोक, नरक तथा 84 ला प्रेत जाओं का भी बर्नन मिलता है सधारन लोग इस ग्रंथ को पढ़ने से हिचकते हैं क्यूंकि इस ग्रंथ को किसी परिचित की मृत्यू होने के पश्चात ही पढ़वाया जाता है बास्तों में इस पुरान में मृत्यू के पश्चात पुर्ण जनम होने पर गर में प्रगे संबंधि के गड़ुर्पुरान करवाने से जो नर्क में अपना दंड भोग रहे हैं उसे आत्म सांती की प्राप्ति होती है और वह प्रेत योनी से मुक्त हो जाता है दोस्तों गड़ुर्पुरान में प्रेत योनी एम नर्क से भचने के उपाय बताये गया है दोस् की पुत्र ही तरपन या पिंड दान करके उन नामक नर्ग से पिता को बचाता है दोस्तो इस पुरान में जो सबसे अहम चीज की चर्चा की गई है वह है मिर्त्यू के बाद क्या होता है दोस्तो यह एक ऐसा प्रश्ण है जिसका उत्तर जानने के ज्छा सभी को होती है और सभ अपने अपने तरीके से इसका उत्तर भी देते हैं गडूर पुरान भी दोस्तो इसी प्रश्ण का उत्तर देता है मनुस्य अपने जीवन में सुभ असुभ पाप भुन्य नैतिक अनैतिक जो भी कर्म करता है गडूर पुरान ने उसे तीन भागों में विभक्त किया है पह एक में अपने कर्म के अनुसार जन्म लेता है और तीसरी अवस्ता में वह अपने कर्मों के अनुसार, स्वर्ग और नर्ग को प्राप्त करता है। दोस्तो सधारन सब्दों में अगर जो कहा जाए तो गडूर पुरान में मिर्त्यू के बाद की दसा को दर्साया गया है कि मरने के बाद व्यक्ति के साथ क्या क्या होता है उसके किस कर्म की क्या क्या सजा होती है इसके बारे में बिस्तार से चर्चा की गई है बास्तों में जानकारी की गड़ुर पुरान क्या है और उसमें क्या वर्नित है अगर आप गड़ुर पुरान के वारे में और भी अधिक जानकारी जानना चाहते हैं तो आप हमारे ब्लोग पर जाकर गड़ुर पुरान के वारे में और भी जादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और आपक हमारे इस चैनल पर दी गई जानकारी पसंद आती है दोस्तों तो आप हमारे इस चैनल ग्यानमंधन को सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम आपके लिए ऐसे ही धर्म और इतिहास से जुड़े हुए ग्यानवर्धक वीडियो लेकर आते रहेंगे तो फिर जुड़े रहे हमारे इस चैनल के साथ और देखते रहे जानते रहे धन्यवाद जय हिंद